मेरे प्यारे छात्रों, आज हम कक्षा:छठी का, कक्षा:छठी के हिंदी विषय का सोना और लोहा यह पाठ पढ़ने वाले हैं। इस पाठ का हम अध्ययन करने वाले हैं। सोना और लोहा, रामेश्वर दयाल दुबे जी ने लिखा हुआ यह नाट्यीकरण के स्वरूप में दिया हुआ पाठ बहुत ही महत्वपूर्ण है और हमें इस पाठ से यह सीख मिलती है कि हमें गुणों का महत्व जानना चाहिए। सद्गुणों का महत्व जानकर हमें उनकी कद्र करनी चाहिए और उनका मूल्य समझना चाहिए। तो मेरे प्यारे छात्रों, यहाँ पर दिया हुआ है, सुनो, समझो और पढ़ो। सुनना है, समझना है, पढ़ना है। देखिए, रामेश्वर दयाल दुबे जी का जन्म 21 जून 1908 उत्तर प्रदेश राज्य में हुआ। उनकी मृत्यु 24 जनवरी 2011 में हुई। उनकी रचनाएँ हैं अभिलाषा, चलो चले, डाल डाल के पंछी, माँ यह कौन, फूल और कांटा आदि। उनका परिचय, आप प्रसिद्ध बाल साहित्यकार है। वे प्रसिद्ध प्रसिद्ध बाल साहित्यकार है। बच्चों के लिए उन्होंने बहुत सा वांग्मय कलाकृतियाँ, बहुत सी वांग्मय कलाकृतियाँ रची हैं। इस संवाद के माध्यम से देखिए, प्रस्तुत संवाद में रूप रंग की अपेक्षा सद्गुणों के महत्व पर जोर दिया गया है। सद्गुणों, सद्गुण महत्वपूर्ण है। रंग रूप पर मत जाइए, रंग पर मत जाइए। कोई काला होता है, कोई गोरा होता है, कोई सांवला होता है, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण है सद्गुण। आपका जो कार्य है, आपके जो गुण हैं, वे सबसे महत्वपूर्ण होते हैं। इसलिए हमें अच्छे से अच्छे गुण पनपे ऐसी मेहनत हमें करनी चाहिए और ऐसा स्वभाव, ऐसा चरित्र हमें अपना बनाना चाहिए। अब हम देखेंगे विभिन्न वस्तुओं के नाम और उनसे बनाने वाली वस्तुएँ लिखो। सॉरी, विभिन्न धातुओं के नाम और उनसे बनने वाली वस्तुएँ लिखो। देखिए, विभिन्न धातुओं के नाम, अलग अलग धातु आप तो जानते हो, सोना, चांदी, लोहा, कांस्य, पीतल, ऐसे अलग अलग धातु है और उनसे बनने वाली कई वस्तुएँ, जैसे बर्तन बनते हैं, जेवर बनते हैं और फावड़ा, जो लोहे की बहुत सी चीज़ें चीज़ें होती है, अलग अलग यंत्र लोहे के जो है वो बनते हैं। ये अलग अलग वस्तुएँ हैं जो इन धातुओं से बनती है। सोना कहता है, मैं स्वर्ण, मैं सोना, मेरा भी, मेरी भी क्या शान है, जिसे देखो मुझे चाहता है, मेरे गुण ही ऐसे है। क्या कहता है सोना? सोने को अकड़ आई है मन में, सोने के मन में घमंड की भावना आई है और वो घमंड से कह रहा है, मैं स्वर्ण, मैं सोना, मेरी भी क्या शान है, जिसे देखो मुझे चाहता है, मेरे गुण ही ऐसे है।
मैं सोना हूँ और मेरी बहुत शान है, जिसे देखो मुझे चाहता है, हर कोई मेरी चाह रखता है और उसके पीछे यह कारण है कि मेरे गुण ही इतने अच्छे हैं। लोहा कहता है, नमस्ते, क्या कह रहे थे? मेरा रूप ही ऐसा है, मेरे गुण ही ऐसे है। सोना, मैं क्या झूठ बोल रहा हूँ? सोना कहता है, मैं क्या झूठ बोल रहा हूँ? मेरा चमकता पीला रंग देख, संसार में मैं सबसे सुंदर हूँ। संसार में मैं सबसे सुंदर हूँ, मेरा चमकता पीला रंग देख। ऐसा सोना कह रहा है लोहे को। लोहा कहता है, सोने पहले यह तो बता कि तू तिजोरी से बाहर क्यों आया? लाख बार कहा कि तेरा बाहर आना खतरे से खाली नहीं, मगर तू मानता ही नहीं। तेरी रक्षा का भार मुझ पर है। लोहा कहता है कि पहले ये तो बता कि तू तिजोरी से बाहर क्यों आया? तो तिजोरी से बाहर आना तेरा खतरे से खाली नहीं, क्योंकि सोना बहुत ज़्यादा मूल्यवान होता है, उसकी कीमत ज़्यादा होती है और ज़्यादा कीमती सोने को, धातु को चोरी जाने का डर होता है। तेरी रक्षा का भार मुझ पर है और सोने की रक्षा का भार किस पर है? लोहे पर है, क्योंकि लोहे के अलमारी में या फिर लोहे की तिजोरी में सोने को रखा जाता है। सोना कहता है, राजा की रक्षा उसके नौकर चाकर करते ही है। देखिए, सोने के मन में कितना अहंकार आया है। वो क्या कह रहा है कि राजा की रक्षा उसके नौकर चाकर करते ही है, नौकर चाकरों का तो काम ही है। लोहा कहता है, अच्छा तू राजा और मैं नौकर, तू राजा है और मैं नौकर है, ऐसा है क्या? मेरे एक चांटे से तेरा रूप बदल जाएगा, चल भीतर। मैंने अगर एक चांटा लगाया तो तेरा रूप बदल जाएगा, ऐसा लोहा कह रहा है सोने को। लोहा क्या कह रहा है सोने को कि मैंने अगर एक चांटा लगाया तो तेरा रूप बदल जाएगा, चल भीतर। सोना कहने लगा, भले ही तुम मुझसे बड़े हो, मगर मुझे डांटने का तुम्हें कोई अधिकार नहीं। सोने ने कहा कि अगर भले ही तुम मुझसे बड़े हो, मगर मुझे डांटने का तुम्हें कोई अधिकार नहीं। मेरे दस ग्राम का मूल्य पच्चीस हज़ार तो तुम पच्चीस तीस रुपये में किलो के हो। सोने ने कहा कि तुम मुझसे बड़े हो, मगर मुझे डांटने का तुम्हें कोई अधिकार नहीं। मुझे तुम डांटो मत, तुम्हें कोई अधिकार नहीं मुझे डांटने का, क्योंकि मेरे दस ग्राम का मूल्य पच्चीस हज़ार है तो तुम पच्चीस तीस रुपये में एक किलो आ जाते हो। लोहा कहने लगा, रुपयों में किसी वस्तु का मूल्य लगाना व्यर्थ है। देखना यह चाहिए कि कौन कितना उपयोगी है। सोने से पेट नहीं भरता, मैं सबका हाथ बटाता हूँ। देखिए, रुपयों में किसी का, किसी वस्तु का मूल्य लगाना यह व्यर्थ है। देखना यह चाहिए कि कौन कितना उपयोगी है।
देखना यह है कि कौन कितना उपयोगी है। सोने से पेट भरते सोने से पेट नहीं भरता है। मैं सबका हाथ बटाता हूँ, सबके काम में आता हूँ। सोने ने कहा, अरे लोहे से कैसे पेट भरता है? अगर सोने से पेट नहीं भरता तो लोहे से कैसे पेट भरेगा? लोहे से भी तो पेट नहीं भरता। लोहा लोहा कहने लगा, मैं अगर न रहूँ तो किससे बनेगा फावड़ा, कुदाल, खुरपी? अगर मैं न रहूँ तो फावड़ा, कुदाल और खुरपी किससे बनेगा? मकान बनाना हो तो लोहा चाहिए। मकान अगर बनाना है तो लोहा चाहिए। युद्ध में लोहे के ही अस्त्र शस्त्र काम देते हैं। युद्ध में लोहे के ही अस्त्र शस्त्र काम देते हैं। कोई बड़ा काम करना हो लोहे के बिना ही, कोई बड़ा काम करना हो लोहे के बिना हो ही नहीं सकता। रोटियां भी लोहे के तवे पर ही सेकी जाती है। सभी कुछ लोहे से बनता है। देखिए, लोहे के तवे पे रोटियां सेकी जाती है, सभी कुछ लोहे से बनता है। कोई बड़ा काम करना हो लोहे के बिना हो ही नहीं सकता। बड़ा काम अगर करना हो तो लोहे के बिना हो नहीं सकता। रोटियां भी लोहे के तवे पे, लोहे के तवे पर ही सेकी जाती है। यानी कि देखिए, हमारे जीवन में लोहा कितना महत्वपूर्ण है कि हमें, हम जो रोटियां खाते हैं जिससे हम पेट भरते हैं, वे रोटियां लोहे के तवे पर ही सेकी जाती है। सब कुछ लोहे से बनता है। सोना कहता है, अंगूठी, माला, बाली लोहे से नहीं बनते, उसके लिए मेरी ही तलाश होती है। देखिए, अंगूठी, माला या बाली लोहे से नहीं बनते, उसके लिए मेरी तलाश होती है। मैं राजा महाराजाओं धनिकों का प्यारा हूँ, मैं ऊंची जगह रहता हूँ, नीचे नहीं उतरता। मैं राजा महाराजाओं धनिकों का प्यारा हूँ। सोना क्या कहता है, राजा महाराजा मुझे पसंद करते हैं, मैं ऊंची जगह रहता हूँ, नीचे नहीं उतरता। मैं कहाँ रहता हूँ? ऊंची जगह रहता हूँ, नीचे नहीं उतरता हूँ मैं। देखिए, यहाँ पर एक विचार मंथन के लिए वाक्य दिया हुआ है, आराम हराम है। लोहे ने कहा, तो राजा और धनिकों का प्यारा है, मैं किसानों मजदूरों का प्यारा हूँ। गरीबों की सेवा करने में मुझे सुख मिलता है। राजाओं के दिन लद गए, अब तो श्रमिकों के दिन हैं। तो राजा और धनिकों का प्यारा है, राजा और धनिक तुझे प्रेम करते हैं और मैं किसान और मजदूरों का प्यारा हूँ, किसान और मजदूर मुझे प्रेम करते हैं। गरीबों की सेवा करने में मुझे सुख मिलता है। देखिए, गरीबों की सेवा करने में जो सुख है वो बहुत सच्चा सुख है जो लोहे को मिलता है। राजाओं के दिन लद गए, अब तो श्रमिकों के दिन हैं। राजाओं के दिन चले गए, अब किसके दिन है?
श्रम करने वालों के दिन है, श्रमिकों के दिन है। सोना कहता है, मुझसे तो मेहनत नहीं होती, मैं तो आराम से रहता आया हूँ और रहना चाहूँगा। मुझसे मेहनत होती नहीं, मैं आराम से रहता हूँ, आराम से रहूँगा। लोहे ने कहा, आराम हराम है, आराम अच्छा नहीं होता है। आराम एक आराम एक मर्यादा तक अच्छा होता है, लेकिन आप ज़्यादा सोते रहोगे, ज़्यादा आराम करोगे तो वो आलस्य है और वो आपको अकर्मण्यता की ओर लेकर जाता है। आपसे काम होता नहीं, आप काम नहीं कर सकते। अगर आप काम नहीं करोगे तो आपका नाम नहीं होगा, आप बदनाम हो जाओगे बच्चों। इसलिए क्या है, ध्यान में रखना, आराम आराम है। श्रम में ही जीवन की सफलता है। तुमने देखा है मैं कितना काम करता हूँ, मैं कल कारखानों में दिन रात काम करता हूँ। जो काम करेंगे उन्हीं का सम्मान होगा, जो काम करेंगे उन्हीं का सम्मान होगा, जो काम नहीं करेंगे उनका सम्मान नहीं होगा। सोना कहता है, तो मेरा अब क्या होगा दादा, मुझे घबराहट हो रही है। अब सोना डर गया, अब मेरा क्या होगा दादा, मुझे घबराहट हो रही है, मैं डर गया हूँ, मुझे डर लग रहा है। लोहे ने कहा, तू डाल डाल मैं पात पात, तू अगर निपुण है तो मैं तुझसे ज़्यादा निपुण हूँ, तू अगर प्रवीण है तो मैं तुझसे ज़्यादा प्रवीण हूँ। डर मत सोने, सोने तो डर मत, मैं सदा तेरी रक्षा करता आया हूँ, आगे भी करूँगा। मैं हमेशा तेरी रक्षा करता आया हूँ, आगे भी करूँगा, मगर अब तो घमंड करना छोड़ दे, तू घमंड करना छोड़ दे, अहंकार करना छोड़ दे, गर्व करना छोड़ दे, ऐसा लोहा कह रहा है। सोने ने कहा, छोड़ दूंगा भैया, मगर मेरी रक्षा करना। छोड़ दूंगा भैया मगर मेरी रक्षा करना। भैया मैं यह सब छोड़ दूंगा लेकिन मेरी रक्षा करना। मेरी रक्षा अगर आप करोगे तो मैं खुद को महफूज समझूंगा, खुद को मैं सुरक्षित महसूस करूंगा। लोहे ने कहा, अच्छा अच्छा, तू मेरा छोटा भाई है ना, चल भीतर चल, बिना पूछे बाहर मत आना। चल भीतर चल, बिना पूछे बाहर मत आना। भीतर अब तू जा, लेकिन बिना पूछकर बाहर मत आइयो, बाहर मत आना। तू मेरा छोटा भाई है, मैं तेरा बड़ा भाई हूँ, ऐसा यहाँ पर लोहा कह रहा है। मैंने क्या समझा इस पाठ से? मैंने इस पाठ से यह समझा कि रंग पर हमें किसी के मूल्यों का महत्व नहीं समझना है। रंग पर जाकर किसी के मूल्यों का मूल्य मूल्यांकन नहीं करना है, तो व्यक्ति के सद्गुणों को देखना है और सद्गुणों को देखकर उसका महत्व हमें समझना है। कोई काला हो सकता है लेकिन वो पढ़ाई में बहुत होशियार हो सकता है और अलग अलग खेलों में उसमें प्रवीणता हो सकती है, वो होशियार हो सकता है। कोई गोरा बच्चा होता है या गोरा व्यक्ति होता है तो दिखने में गोरा होता है लेकिन उसमें सद्गुण नहीं होते, ऐसा भी हो सकता है ना। इसलिए मेरे प्यारे छात्रों, हमने इस पाठ से यह समझा कि हमें सद्गुणों को जानना है, सद्गुणों का महत्व परखना है। शब्द वाटिका यहाँ पर दी हुई है। शान का अर्थ है ठाट बाट, मूल्य का अर्थ है महत्व, कीमत, तलाश का अर्थ है खोज, दिन लद जाना, बीती बात होना, धनिक का अर्थ है धनवान, श्रमिक यानी मजदूर। तो डाल डाल मैं पात पात, तुम निपुण हो परंतु मैं तुमसे अधिक निपुण हूँ। इस तरह से हमने इस पाठ का अध्ययन किया है। आशा करता हूँ आपको यह पाठ समझ में आया होगा। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट ज़रूर कीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।